नमस्कार, Arise News में आपका स्वागत है। तो पेश है आज की अहम खबरें।
अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर प्रवीण तोगड़िया आज यूपी के संभल पहुंचे, जहां उनका संगठन के कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया। इस मौके पर डॉक्टर प्रवीण तोगड़िया ने अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद की भावी कार्ययोजना का जिक्र करते हुए कहा कि उनका संगठन आगामी दिनों में हिंदू जनसंपर्क अभियान के तहत देश के पाँच करोड़ हिंदू घरों में पहुंचेगा और उनकी कुशल क्षेम पूछेगा। इनमें अमीर परिवारों से अनाज लेकर गरीबों को वितरित किया जाएगा। इसके साथ ही हिंदू परिवारों की सुरक्षा, स्वास्थ्य चेकअप व उनके बच्चों की शिक्षा दीक्षा में मदद की जाएगी।
और हम पाँच करोड़ हिंदू घरों में जाकर उनका कुशल पूछना, उनकी केयर लेना, उनमें गरीब है उनको मुफ्त में अनाज और बाकी लोगों से अनाज इकट्ठित करना, उन परिवार की स्वास्थ्य की व्यवस्था, मुफ्त में डॉक्टर, ब्लड प्रेशर, शुगर की जांच, उन परिवार के बच्चों की टैलेंट बढ़ाकर पढ़ने में आगे बढ़े, धर्म के संस्कार देना और यह परिवारों की सुरक्षा, अर्थात एक परिवार के लिए सौ परिवार खड़ा हो जाए, ऐसा पाँच करोड़ हिंदुओं के घरों में जाकर मिलने का हमारा हिंदू जनसंपर्क अभियान हिंदू ही आगे चल रहा है।
इस मौके पर अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद के जिला अध्यक्ष राकेश बासने द्वारा उन्हें इक्यावन हजार रुपए की थैली भेंट की गई और संगठन के सभी कार्यकर्ताओं ने उनकी भावी कार्ययोजना को लेकर उनका उत्साहवर्धन किया। इस अवसर पर अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद के जिला अध्यक्ष राकेश बासने के साथ ही अशोक त्रिवेदी एडवोकेट, उमेश शर्मा एडवोकेट, अजीत सैनी, अशोक गौतम के साथ ही बड़ी संख्या में कार्यकर्ता मौजूद रहे। Arise News के लिए रतनदीप शर्मा के साथ हरिओम तोमर की रिपोर्ट।